आधार कार्ड से जुड़े सरकार की तरफ से चार बड़े अपडेट आई हैं देखे सबसे पहले तो आपको बता दो आधार कार्ड के उपर जो संक्या है आधार संक्या प्रतेइक वेक्ति की जीवन भर की पहचान है आधार संक्या से आपको बेंकिंग, मोबाइल फोन कनेक्शन और सरकारी वगेर सरकारी सेवाँ की सुविधाई प्राप्त करने में सुविधा होगी बड़ी अपडेट यह है, UIDAI की और से आधार कार्ड बनाने वाली प्राइवेट कमपनियों को जन्मतिती और जन्मतिती में सुधार करने के लिए नए नियम जारी किये हैं अब देखें सबसे पहले तो आपको बता दो अब बिना जन्म परमान पत्र और हाई स्कूल सर्टिफिकेट के कोई भी वेक्ती आधार कार्ड में किसी भी वेक्ती की जन्मतिती में सुधार नहीं कर सकता है यानि कि जैसे आप अपने आधार कार्ड में उम्मर वगेरा बढ़ाना चाते हैं तो आपके पास पहले प्रूप होना चाहिए चाहे वह जन्म परमान पत्र हो या हाई स्कुल सर्टिपिकेट हालां कि पहले इतनी परेशानी नहीं होती थी लेकिन सरकार को यह काम इसलिए करना पड़ा क्यूंकि कई लोग आधार कार्ड का गलत इस्तमाल करने लगे थे युवा लोग बुजुर्ग पैंसन उठा रही थे और छोटी उमर की लड़कियां विद्वा पैंसन उठा रही थ तो मुप्त रासन की सुविधा बंद हो सकती है अचा देखे राजिस्तान में नरेगा सर्मिको की मजदूरी देने में भी धोका दड़ी के कई मामले सामने आये हैं अब केंदर ने नए नियम के अनुसार मनरेगा मजदूरों को उनका पेमेंट आधार कार्ड के हिसाब से दिया जाएगा मजदूरों का पेम खाता उनके आधार कार्ड से जोड दिया जाएगा और फिर उनके जोग कार्ड को भी आधार कार्ड से लिंक कर दिया जाएगा प्रश्ट अचार को रोकने के लिए सरकार ने यह कदम उठाया है इस तरीके से मजदूर को अपना पेम खा का सामना नहीं करना पड़े अच्छे देखिए पेंसन लेने वालों के लिए भी बड़ी अपडेट है क्योंकि कई लोग फरजी आधार काड से पेंसन उठा रहे थे इस गोटाले में युवाओं ने अपनी उम्मर 30-40 साल से बढ़ा कर 55 साल या उससे अधिक दिखा दी थी ज साथ लाख लोगों ने EKYC नहीं कराई है जिन में गड़वड़ी होने की संभावना हो सकती है आपको बता दू फरजी तरीके से यह सबी लोग हर महिने सरकार से साथ लाख 41,400 रुपे की पेंसन ले रहे थे यानि पिछले पान सालों में यह पेंसन धरी कुल 4.44 करोड रु पेंसे पीम किसान योजना की रासी सीधे लाबारती के खाते में आ जाती है कोई भी बिचोलिया नहीं होता यदि यही रासी अगर आज से 10 या 15 साल पहले आती तो आपको बहुत कम फाइदा मिलता यह पेंसे बीच में खा लिये जाते हैं लेकिन चिंता जनक बात यह है जगे सत्यापन करवा रही है ताकि फरजी लोगों को बाहर निकाला जा सके वहीं सरकार ने कई मोके भी दिये हैं सरकार ने कहा है कि अगर लोग फरजी तरीके से लाब उठा रहे हैं वह अपने आप निकलते हैं तो ठीक है वरना फिर कारवाई होगी और वसूली होगी टी ए आई ने अभी 10 साल पुराने आधार को अपडेट करवाने की सुविधा बिल्कुल फिर दे रही है तो अगर आपका भी आधार कार 10 साल पुराना हो गया है और आपने एक बार भी अपडेट नहीं करवाया है तो करवा सकते हैं वरना फिर आपके लिए मुश्किलें बेदा हो सकती है और अब सभी योजनाओं में EKYC की परकिरिया पूरी आपको करनी ही होगी यह परकिरिया यह सुनिश्चित करने में मदद करती है कि सरकारी योजनाओं का दुरुपियोग तो नहीं हो रहा है